नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study for UPSC PCS channel में स्वागत है। ये घटना चक्र का bpsc पूर्वावलोकन है, जिसमें bpsc के परीक्षाओं में जो क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं उसको हम प्रैक्टिस करते हैं। ये डेली 100 एमसीक्यू का हम प्रैक्टिस करते हैं, जिसमें modern history का भी एमसीक्यू चल रहा है। आज modern history का एमसीक्यू खत्म हो जाएगा। modern history के एमसीक्यू 383 के करीब में थे और इससे पहले एंशिएंट और मिडिवल हिस्ट्री के भी एमसीक्यू इससे ख़त्म हो गए हैं। नेक्स्ट वीडियो से, अगले वीडियो से हम लोग पॉलिटी के एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। ओके, फिर पॉलिटी खत्म होगा तो फिर अगला सब्जेक्ट आ जाएगा, इसी तरह से डिस्कस करेंगे। ओके, तो चलिए इसमें 300 क्वेश्चन तक हमने कर लिया था, आज 301 से 383 तक करना था। पहला क्वेश्चन पे चलते हैं 301 नंबर पर। जयप्रकाश दिवस मनाया गया, कब मनाया गया? तो अप्रैल 1946 में मनाया गया था। अप्रैल 12 अप्रैल 1946 को जेल लाहौर किले से रिहा होने के बाद जयप्रकाश दिवस मनाया गया था। 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष निर्वाचित कौन हुए थे? 1938 की बात कर रहा है। तो 1938 में कौन सा अधिवेशन हुआ था? तो हरिपुरा अधिवेशन हुआ था गुजरात में, सुभाष चंद्र बोस इसके अध्यक्ष बने थे। ओके, ज्ञातव्य है कि सुभाष चंद्र बोस उन्नीस सौ उनचालीस में त्रिपुरी अधिवेशन में भी सीतारमैया को हराकर अध्यक्ष पद के लिए चुने गए थे, लेकिन फिर बाद में उन्होंने गांधी जी के कारण इस्तीफा दे दिया था और फिर राजेंद्र प्रसाद उसके अध्यक्ष बने थे। प्रांतीय सरकारों का गठन निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत किया गया? प्रांतीय सरकारों के गठन की बात कर रहा है तो आपको पता होगा 1935 का अधिनियम जब पारित हुआ तो पहली बार चुनाव 1937 में हुआ है और उसी में 1935 के अधिनियम के द्वारा प्रांतीय सरकारों का गठन किया गया था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये रहा चुनाव संबंधी डिटेल। अगला क्वेश्चन है कि इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स की स्थापना किसने की थी? इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स की 304 नंबर क्वेश्चन है, इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर दिया है बी, यानी कि क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन के समय में इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स की स्थापना हुई थी, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। लॉर्ड कर्जन में ही के समय में 1901 में इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स की स्थापना हुई थी। इसका उद्देश्य देशीय नरेशों के राजकुमारों एवं सामंतों के पुत्र को सैनिक शिक्षा का प्रबंध करना था। देसी नरेश जो होते थे, देसी राजा वगैरह जो होते थे छोटे-छोटे, उनके पुत्रों के लिए सैनिक प्रबंधन करना था, सैनिक शिक्षा का। 1927 की बटलर कमेटी का उद्देश्य क्या था? ये यूपीएससी में भी बहुत बार पूछा है। तो भारत सरकार तथा देसी राज्य के मध्य संबंधों को सुधारने के लिए बटलर कमेटी को बनाया गया था। देसी राज्य बोले तो भारत के जो छोटे-छोटे रियासत थे देसी, उनकी बात कर रहा है। ओके, और इसमें क्या दिया है कि भारतीय नरेशों ने एक सुप्रसिद्ध वकील सर स्कॉट को कमेटी के सम्मुख उनका दृष्टिकोण प्रस्तुत करने के लिए नियुक्त किया था। सर स्कॉट क्या कर रहे थे? भारतीय राजाओं की तरफ से नियुक्त हुआ था ये वकील और इन बटलर कमेटी के समक्ष उनकी मांगों को रख रहा था।
All India State People's Conference का गठन कब किया गया था? तो 1927 में किया गया था। 1927 में अखिल भारतीय जन conference Indian State People's Conference का आयोजन हुआ। इसमें विभिन्न रियासतों से आए 700 से अधिक राजनीतिक कार्यकर्ताओं ने भाग लिया था। इसके आयोजन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी बलवंत राय मेहता, मनीलाल कोठारी, जी आर अभ्यंकर। 307 नंबर क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो विंस्टन विंस्टन चर्चिल था। विंस्टन चर्चिल था द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, द्वितीय विश्व युद्ध के समय में ब्रिटेन का प्रधानमंत्री। ओके, नाउ और नेवर पैम्पलेट किसने लिखा? तो इसीलिए लिखा था रहमत अली ने। आपको पता है पाकिस्तान की मांग को लेकर कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के एक छात्र था, इसी ने सबसे पहली बार पाकिस्तान शब्द दिया था। पाकिस्तान शब्द में पाकिस्तान का फुल फॉर्म छिपा हुआ है। क्या क्या है? तो पंजाब है, अफगानिस्तान है, कश्मीर है, सिंध है, बलूचिस्तान है। ओके, इन सबको मिला के पाकिस्तान बनाया गया था उस समय। अफगानिस्तान बोले तो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस जो था उसकी बात कर रहा है, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत। 309 नंबर है, पाकिस्तान के अलग राज्य आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो मोहम्मद अली जिन्ना ने ही किया था। आंदोलन नहीं था, ये देश को तोड़ने की एक मांग थी जो मोहम्मद अली जिन्ना जिसको लीड कर रहे थे। मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान की स्थापना की मांग करने वाला प्रस्ताव पारित किया गया था। कब पारित किया गया था? 1940 में, 1940 में। कहाँ पर किया गया था? तो 1940 में मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में किया, कहाँ पर किया गया था? लाहौर अधिवेशन में पाकिस्तान की मांग का प्रस्ताव पारित किया गया था, जिसका आधार यह था कि कोई संविधान मुसलमानों को स्वीकार नहीं होगा जिसमें भारत के पूर्व और पश्चिम के मुस्लिम बहुल क्षेत्रों को एक स्वतंत्र और सार्वभौम राज्य के रूप में स्वीकार नहीं किया जाएगा, है ना। 311 है कि व्यक्तिगत सत्याग्रह इंडिविजुअल सिविल डिसोबीडियंस किसने आरंभ किया था? तो विनोबा भावे ने आरंभ किया था। पहले सत्याग्रही विनोबा भावे थे, दूसरे सत्याग्रही जवाहरलाल नेहरू जी थे। Bihar में पहले सत्याग्रही से अनुग्रह नारायण सिंह थे, दूसरे श्री कृष्ण सिंह जी थे। अगर मैं अनुग्रह नारायण और श्री कृष्ण सिंह में सीक्वेंस की गड़बड़ी कर रहा हूँ तो आप कमेंट करके बता सकते हैं कि सही आंसर क्या होगा। वैसे मेरे हिसाब से मैं सही कह रहा हूँ। 312 नंबर पर चलते हैं और कि व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा विनोबा भावे। 7 अक्टूबर 1940 को इसको शुरू किया गया था व्यक्तिगत स्तर पर सत्याग्रह करना, और इसका नारा था दिल्ली चलो। क्या नारा था? दिल्ली चलो। चलो आगे चलते हैं। सर्वोदय शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो महात्मा गांधी जी ने किया था। सर्वोदय संस्कृत के दो शब्द जिसका अर्थ है सबका तथा उदय जिसका अर्थ है उत्थान से मिलकर बना है। सर्वोदय शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग महात्मा गांधी जी ने किया था। 1908 में जॉन रस्किन की पुस्तक अनटू the last के अनुवाद में इसका प्रयोग किया था। इसका उद्देश्य सभी के अंदर स्वाधीनता और समानता की भावना का विकास करना है। रस्किन की इस पुस्तक अनटू the last से महात्मा गांधी बहुत प्रभावित थे। उन्होंने इसके बाद क्या लिखा था?
हिंद स्वराज। कौन सी बुक लिखी थी इससे प्रभावित होकर गांधी जी ने? हिंद स्वराज, छोटी सी पतली सी बुक आती है, है ना, जरूर पढ़ना, खरीद के, अच्छी बुक है। किसकी दृष्टि में क्रिप्स प्रस्ताव एक टूटते हुए बैंक के नाम पर एक उत्तर दिनांकित चेक था? तो जवाहरलाल नेहरू जी के दृष्टिकोण में, है ना। रंगून पर जापानी सेनाओं का अधिकार हो जाने के बाद अमेरिका के दबाव में ब्रिटिश सरकार ने ब्रिटिश मंत्रिमंडल के एक सदस्य सर स्टैनफोर्ड क्रिप्स को भारत भेजा था और मार्च के महीने में क्रिप्स मिशन भारत आया था 1942 मार्च। और अब अगस्त क्रांति कब हुई है? भारत छोड़ो तो अगस्त में हुई है। सीक्वेंस के लिए मैं महीना बता रहा हूँ, एक ही साल में जब दो तीन बड़े बड़े कांड होते हैं ना तो आपको वो याद रखने चाहिए सीक्वेंस वाइज में। वो पूछता है, बहुत बार पूछा है। ओके, महात्मा गांधी ने इसे उत्तर तिथि चेक की संज्ञा दी थी। जवाहरलाल नेहरू जी ने उसमें जोड़ा कि ऐसा बैंक का चेक है जो बैंक डूब डूबने जा रहा है। भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो किसी ने भी नहीं किया था। भारत छोड़ो आंदोलन स्वतः स्फूर्त आंदोलन था। स्वतः स्फूर्त आंदोलन का मतलब क्या होता है? इसको जनता ही लीड कर रही थी, क्योंकि सारे नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था। 8 अगस्त 1942 की बैठक के बाद अर्धरात्रि को ही सबको गिरफ्तार कर लिया गया था। भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 9 अगस्त 1942 को। 8 अगस्त को आपको पता है बम्बई के ग्वालिया टैंक पे भाषण हुआ था और 9 अगस्त को यह आंदोलन शुरू हो गया। क्यों उग्र हो गया? क्योंकि सारे नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था, इसलिए उग्र आंदोलन था ये। ओके, इसमें यही लिखा है। 1942 में आंदोलन का सर्वाधिक प्रभाव बम्बई, बंगाल, Bihar, उड़ीसा, यूपी, मद्रास में था। करो या मरो का संबंध किस आंदोलन से है? तो इसी में भारत छोड़ो आंदोलन में ही गांधी जी ने बोला था, मैं आपको एक मंत्र देता हूँ, छोटा सा एक मंत्र देता हूँ कि करो या तो मरो, है ना, भारत छोड़ो आंदोलन। अगले क्वेश्चन में चलते हैं कि 6 जुलाई 1942 को वर्धा में महात्मा गांधी ने कांग्रेस का कार्यकारी समिति में अपने भारत छोड़ो आंदोलन की चर्चा की। तब उस समय उस समिति का अध्यक्ष कौन थे, ये पूछा है आपसे। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी उस समय अध्यक्ष थे जब गांधी जी ने पहली बार भारत छोड़ो आंदोलन की चर्चा की थी वर्धा में, इसलिए वर्धा प्रस्ताव के नाम से भी इसको जाना जाता है। वर्धा में जुलाई 1942 में हुई कांग्रेस समिति की बैठक में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, सरोजनी नायडू, जे एल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू जी, पटेल साहब, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सीतारमैया, जी बी पंत, प्रफुल्ल चंद्र घोष, सैयद महमूद, असफ अली और जे बी कृपलानी, महात्मा गांधी इत्यादि ने भाग लिया और भारत छोड़ो आंदोलन नामक प्रस्ताव पास किया, जिसकी अध्यक्षता अबुल कलाम आज़ाद जी ने की थी। भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो चर्चिल थे, क्योंकि इस समय विश्व युद्ध भी चल रहा था। 1939 में विश्व युद्ध शुरू हुआ है, उन्नीस सौ उनचालीस में, और 1945 तक विश्व युद्ध चला है। तो इस दौरान चर्चिल ही वहाँ का प्रधानमंत्री था। भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित होने के बाद गांधी जी को कैद किया गया था। कहाँ पर रखा गया था उनको? आगा खान पैलेस में उनको कैद किया गया था।
ओके, और इसके अलावा क्या दिया है, कांग्रेस के कार्य समिति के नेहरू जी और अबुल कलाम आज़ाद, आसफ अली, जीवी पंत आदि को अहमदनगर किले में कैद किया गया था। तो इन सबको कहाँ रखा गया था? अहमदनगर किले में, और गांधी जी को आगा खां पैलेस में रखा गया था। भारत छोड़ो आंदोलन से उत्पन्न दंगे किस क्षेत्र में सबसे अधिक व्यापक रहे थे? तो सबसे अधिक व्यापक रहे थे Bihar में और संयुक्त प्रांत में, यानी कि उत्तर प्रदेश की बात कर रहा है। Bihar और यूपी में सबसे ज़्यादा दंगे हुए तो उस समय दंगे क्या बोलना, आंदोलन हुए थे, हिंसक आंदोलन हो गया था ये। और Bihar में भी अगर बात करें तो यूपी में आजमगढ़, बलिया, गोरखपुर तथा Bihar में भागलपुर, सारण, पूर्णिया, शाहबाद, शाहाबाद, मुजफ्फरपुर, चंपारण स्वतः स्फूर्त जन विद्रोह के केंद्र बन गए थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 9 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को गिरफ्तार करके भेजा गया था, तो बांकीपुर जेल में भेजा गया था इनको। और हजारीबाग जेल में किनको रखा गया था? तो जेपी को रखा गया था, जहाँ से वो भाग गए थे। और गांधी जी सरोजिनी नायडू को पूना के आगा खां पैलेस में रखा गया था। ये सब तो पता ही है। आगे चलते हैं कि 7 सितंबर 1942 को योगेंद्र शुक्ल कहाँ गए थे? इसका आंसर यहाँ पर दिया है कि श्री योगेंद्र शुक्ल जयप्रकाश नारायण के साथ ही 9 नवंबर 1942 को हजारीबाग जेल से भाग गए थे, किंतु मुजफ्फरपुर में गिरफ्तार कर लिए गए और बक्सर जेल लाए गए थे। इसमें से कोई सा भी आंसर नहीं है। बक्सर जेल लाया गया था योगेंद्र शुक्ल जी को। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इनसे कौन हजारीबाग जेल से फरार हुआ था? अभी मैंने बता दिया आपको कौन थे, जेपी थे, जयप्रकाश नारायण। इसके बाद इन्होंने आज़ाद दस्ता का गठन किया था। किसका गठन किया था? आज़ाद दस्ता, जो क्या करती थी, ये छापामार युद्ध करती थी, है ना। छापामार युद्ध करके सरकारी पटरियों को उड़ाना, रेल को उड़ाना, ये सब काम करते थे ये लोग। नेपाल और Bihar का तराई का प्रदेश जो है, जो उत्तर Bihar का इलाका है, उसी इलाके में 9 अगस्त 1942 को जिन दो नेताओं हजारीबाग को गिरफ्तार किया गया था, वे कौन थे? तो शिव कुमार और रामानंद को, इनको गिरफ्तार किया गया था 9 अगस्त 1942 को। ये कठिन क्वेश्चन था, उसको जरूर याद रखना। पीडीएफ में भी मिल जाएगा आपको चैनल पर। फिर से मैं आपको एक बार वो क्वेश्चन दोहरा देता हूँ कि 9 अगस्त 1942 को जिन दो नेताओं को हजारीबाग से गिरफ्तार किया गया तो वे कौन थे? तो शिव कुमार और रामानंद। इस ये टिपिकल Bihar का क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, बाकी इसमें कुछ भी नहीं है। हाँ, महात्मा गांधी तथा उनके सहयोगियों की 1942 में हुई धरपकड़ से Bihar में बहुत दंगे हुए। इनमें रेल सेवा पूर्ण रूप से ठप हो गई। इसमें अधिकतम प्रभावित जिला कौन सा था? तो पटना जिला सबसे ज़्यादा प्रभावित था, जहां पर लगभग में सारी पटरियां उखाड़ दी गई थी। जयप्रकाश नारायण को राष्ट्रीय स्तर के नेता की पहचान किस संदर्भ में मिली है? तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ही मिली है उनको, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। और इसने इन्होंने कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की भी स्थापना की थी उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। ये सबको पता होगा आपको, पिछला वाला वीडियो भी जगह के जरूर देखना, लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। कौन सी घटना सबसे पहले हुई है इन सब में से? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सबसे पहले क्रिप्स मिशन भारत आया। मैंने अभी बताया ना कब आया है क्रिप्स मिशन, तो ये आया था मार्च 1942 में।
मार्च 1942 में। उसके बाद ही सब कुछ हुआ है। वर्धा प्रस्ताव भी जुलाई में आया है, भारत छोड़ो आंदोलन भी शुरू हुआ है अगस्त में, ओके ना। कैबिनेट मिशन का आगमन तो 1946 में हुआ है, लॉर्ड वेवेल का भी बहुत बाद में हुआ है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो यहाँ पर दिया हुआ है लॉर्ड वेवेल 1943 में आए हैं, क्रिप्स मिशन मार्च 1942, भारत छोड़ो अगस्त 1942, कैबिनेट मिशन वर्ष 1946 में आया है। यहाँ पर कथन और कारण दिया हुआ है कि आरएसएस 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन से पृथक रहा था, बिल्कुल सही है ये, आरएसएस हो गया, उसके बाद से डॉक्टर अंबेडकर हो गए, उसके बाद से कौन सा हो गया, आ, मुस्लिम लीग हो गई, उसके बाद से जो हिंदुओं का था हिंदू महासभा करके वो हो गई, ये सब अलग रही थी इस आंदोलन से। इनका विचार था कि इस आंदोलन से भारत की स्वतंत्रता में देर होगी, तो तीन सौ उनतीस का क्या आंसर हो जाएगा, सी। ये तो सही है लेकिन आर गलत है, इनका विचार ऐसा कुछ भी नहीं था। और वर्ष 1940 से लेकर विदेशी सत्ता को उन्नीस सौ सैंतालीस के समाप्त होने तक किसी भी राष्ट्रवादी आंदोलन संघ की कोई भूमिका नहीं थी। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने उन्नीस सौ बयालीस के भारत छोड़ो आंदोलन से पृथक रहा था। और एक चीज़ मैं बताता हूँ आपको, किताब का टेक्स्ट बुक का ये कंटेंट है, कोई मैं नफरती वो इससे नहीं बता रहा हूँ। उन्नीस सौ अड़तालीस में जब महात्मा गांधी जी को गोली मारकर हत्या कर दी गई, उसमें जब आरएसएस का नाम आया तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने आरएसएस के ऊपर बैन लगा दिया था, बैन लग गया था। आरएसएस और सरदार वल्लभ भाई पटेल के बीच में एक समझौता हुआ है, जो समझौता बाजाबते ज्ञापन के रूप में है, इसको आप जाकर नेट पर सर्च करके देख सकते हैं, इतिहास है ये हमारा। इसमें उन्होंने आरएसएस स्वीकार करवाया कि आप इस देश का झंडा मानोगे, इस देश का संविधान मानोगे, इस देश के संप्रभुता का सम्मान करोगे, है ना। तब जाके आरएसएस को फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल ने फिर से मान्यता प्रदान की थी। हमारे देश का झंडा मानने के लिए भी इनसे समझौता करना पड़ा था। भारतीय राष्ट्रीय सेना आईएनए की स्थापना किस वर्ष में हुई है? तो 1942 में हुई है, 1942 में हुई है। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से 1945-46 में दिल्ली में हुए आईएनए के मुकदमों के पक्ष में पेश हुए वकील कौन थे? तो भूला भाई देसाई थे, भूला भाई देसाई थे। छियासठवीं bpsc में पूछा है। भूला भाई देसाई थे, कैलाशनाथ काटजू भी थे, जवाहरलाल नेहरू भी थे, मोहम्मद अली जिन्ना भी थे, ये सब लोग पेश हुए थे। लेकिन उन सब का नेतृत्व कौन कर रहे थे? भूला भाई देसाई कर रहे थे। वर्ष उन्नीस सौ पैंतालीस में लाल किला में आज़ाद हिंद फौजियों के सिपाहियों के प्रसिद्ध मुकदमे की पैरवी कैलाशनाथ काटजू, तेज बहादुर सप्रू, जवाहरलाल नेहरू, भूलाभाई देसाई आदि वकील कर रहे थे। वकीलों के समूह की अध्यक्षता भूलाभाई देसाई ने ही की थी। कितने सारे वकीलों के मैंने बात नाम ले बता दिया। और एक चीज़, आईएनए मुकदमा जो है, इसमें तीन जो सिपाही थे उनके ऊपर जो मुकदमा चलाया गया था, उन तीनों का अगर आपको नाम पता हो तो बता देना। इस तीन, इन तीनों के समर्थन में मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों ने बयान दिए थे, है ना। आज़ाद हिंद सरकार के निर्णय की घोषणा की गई, कब की गई? 21 अक्टूबर 1943 को की गई है, 21 अक्टूबर 1943 को। और 7 जुलाई 1943 को रास बिहारी बोस ने आज़ाद हिंद फौज की कमान सुभाष चंद्र बोस को सौंप दी। 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार का गठन कर आज़ाद हिंद सरकार के निर्माण की घोषणा कर दी। कहाँ पर? सिंगापुर में। ओके, 1943 में आज़ाद हिंद फौज अस्तित्व में आई तो सिंगापुर में अस्तित्व में आई थी, सिंगापुर में।
1942 में जून में रास बिहारी ने रास बिहारी ने बैंकॉक में भारतीय स्वतंत्रता लीग का एक सम्मेलन बुलाया। बैंकॉक सम्मेलन में सुभाष चंद्र बोस को जापान आने का निमंत्रण भेजा गया। वे जून 1943 में टोक्यो पहुँच गए। 21 अक्टूबर उन्नीस सौ तैंतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की अंतरिम सरकार का गठन किया और वर्ष उन्नीस सौ तैंतालीस में आज़ाद हिंद फौज सिंगापुर में अस्तित्व में आ गई। सिंगापुर में बहुत बड़ा आईएनए का एक म्यूजियम टाइप भी बना हुआ है। आईएनए किसके दिमाग की उपज थी और इसकी स्थापना किसने की थी? तो डॉक्टर मोहन सिंह ने की थी। आज़ाद हिंद फौज का ख्याल सबसे पहले डॉक्टर मोहन सिंह के मन में आया था। वो ब्रिटेन में भारतीय सेना के में अफसर थे। जब ब्रिटिश सेना पीछे हट रही थी तो मोहन सिंह जापानियों के साथ हो गए। जापानियों ने जब भारतीय युद्धबंदियों को मोहन सिंह को सुपुर्द कर दिया तो उन्होंने इसको आज़ाद हिंद फौज के रूप में परिवर्तित कर दिया। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो सुभाष चंद्र बोस ने की थी। कब की थी? जब हरिपुरा कांग्रेस में अध्यक्षता की इन्होंने, फिर त्रिपुरा कांग्रेस की भी इन्होंने अध्यक्ष पद हासिल कर लिया, लेकिन इनको गांधी जी के कारण फिर से इस्तीफा देना पड़ गया। तो सुभाष चंद्र बोस ने क्या किया, इन्होंने एक, एक अलग से पार्टी बनाई, फॉरवर्ड ब्लॉक नाम है जिसका, जो आज भी पश्चिम बंगाल में राजनीतिक पार्टी है एक, फॉरवर्ड ब्लॉक। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। 1939 में इसका गठन किया था उन्होंने। फॉरवर्ड ब्लॉक किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो सुभाष बाबू के द्वारा स्थापित किया गया था। बी आंसर हो जाएगा। सुभाष चंद्र बोस के नाम के पहले सम्मान सूचक नेताजी को किस, नेताजी किस देश में जोड़ा गया था? सबसे पहली बार उनको जर्मनी में ही उनके नाम के साथ नेताजी जोड़ा गया था। जर्मन विदेश मंत्रालय द्वारा प्रदान किया गया था इनको। इन्होंने वर्ष 1939 में फॉरवर्ड ब्लॉक की भी स्थापना की थी। सच्चिदानंद सिन्हा किससे जुड़े हुए थे? तो इनमें से किसी में से भी नहीं। भारत छोड़ो आंदोलन, दांडी मार्च, सबने अवज्ञा, इनमें से किसी में भी उनका नाम नहीं आता है। सच्चिदानंद सिन्हा उपरोक्त किसी आंदोलन से संबद्ध नहीं थे। इन्हें संविधान सभा के प्रथम अधिवेशन में अस्थायी अध्यक्ष के रूप में जाना जाता है। अखिल भारतीय फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना के लिए सुभाष चंद्र बोस से कौन जुड़े और आईएनए आंदोलन में भी जुड़े रहे वो, इनमें से कौन थे ये पूछा है आपसे। इसका आंसर क्या हो जाएगा? शीलभद्र याजी थे वो। शीलभद्र याजी Bihar के एक स्वतंत्रता सेनानी थे जो महात्मा गांधी सुभाष चंद्र बोस से जुड़े हुए थे। याजी भार, अखिल भारतीय फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना के लिए सुभाष बोस से जुड़े और आईए आंदोलन के साथ भी उनके साथ जुड़े रहे, आईएनए आंदोलन। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। चौरा चौरी, बारदोली, यरबदा, नोआखली कहाँ पर हुआ है? तो नोआखली जब भी आए तो पश्चिम बंगाल में चले जाओ, आज ये बांग्लादेश में पड़ता है। बारदोली सत्याग्रह कहाँ पर होगा? तो गुजरात में हुआ था। चौरी चौरा कांड उत्तर प्रदेश में हुआ था। और यरबदा कहाँ है? महाराष्ट्र में है यरबदा का जेल। तो ए का दो होगा, बी का चार होगा, सी का वन होगा और डी का तीन होगा। इसका आंसर सी हो जाएगा। ओके, कैबिनेट मिशन भारत में आया, कब आया है कैबिनेट मिशन? 24 मार्च 1946 को आया है। इनमें से कोई सा भी आंसर नहीं होगा, इसका आंसर ई हो जाएगा। 24 मार्च 1946 को दिल्ली आया है। इसके अध्यक्ष लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे, भारत सचिव तथा अन्य दो सदस्य स्टैनफोर्ड क्रिप्स और ए वी अलेक्जेंडर नौसेना मंत्री थे। इन तीनों के नाम जरूर याद रखना, तीनों में से कोई सा भी नाम एक दे देता है और बोलता है कि बताओ इनमें से कौन क्रिप्स मिशन के भी सदस्य थे।
कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो सर पी लॉरेंस के द्वारा कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता की गई थी। 26 जुलाई 1945 को एटली के नेतृत्व में ब्रिटिश मंत्रिमंडल ने सत्ता ग्रहण की और नौसेना विद्रोह के एक दिन बाद एक फरवरी उन्नीस सौ छियालीस को भारत सचिव लॉर्ड पथिक लॉरेंस ने भारत में संवैधानिक सुधार के लिए शिष्टमंडल भेजने का निर्णय किया। नौसेना विद्रोह के ठीक एक दिन बाद कैबिनेट मिशन नामक यह शिष्टमंडल 24 मार्च उन्नीस सौ छियालीस को दिल्ली आया और इसके अध्यक्ष भारत मंत्री लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे और अन्य दो सदस्य थे स्टैनफोर्ड क्रिप्स, जो क्रिप्स मिशन में भी सदस्य थे, और ए बी अलेक्जेंडर। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे? तो इसका अंदर आंसर हो जाएगा वेवेल। वेवेल इसके सदस्य नहीं थे। वह कौन सा कांग्रेस अध्यक्ष था जिसने क्रिप्स मिशन व लॉर्ड वेवेल दोनों से वार्ताएं की? तो अबुल कलाम आज़ाद जी ही उस समय थे जिन्होंने क्रिप्स मिशन और वेवेल से दोनों से वार्ताएं की। वेवेल प्रस्ताव जो आया था उन दोनों से। लॉर्ड वेवेल का प्रस्ताव कब आया है? 1945 में। उन दोनों से वार्ता की थी उन्होंने। काफ़ी लंबे समय तक वो रहे थे लगातार। अंग्रेजों द्वारा भारतीयों को उन्नीस सौ सैंतालीस में सत्ता हस्तांतरित किए जाने के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन था? तो जे बी कृपलानी थे। जे बी कृपलानी। भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, जे बी कृपलानी ही थे। सन 1947 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो राजेंद्र प्रसाद जी ने की थी। उन्नीस सौ सैंतालीस के दिल्ली अधिवेशन, उन्नीस सौ सैंतालीस में कहाँ पर अधिवेशन हुआ था? दिल्ली में अधिवेशन हुआ था और इसकी अध्यक्षता राजेंद्र प्रसाद जी ने की थी। 348 नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं कि इलाहाबाद में संपन्न कांग्रेस कार्यकारिणी समिति की बैठक में निम्नलिखित सदस्यों में से एक सदस्य भारत के नाजीवाद, फांसीवाद तथा साम्राज्यवाद विरोधी निश्चित रुख के कारण जापान के विरुद्ध गुरिल्ला युद्ध की अपनी योजना के पक्ष में बहुमत जुना बहुमत जुटाने में सक्षम हुए थे। वे कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू जी थे। जापान के विरुद्ध गुरिल्ला युद्ध के लिए बहुमत जुटा रहे थे ये। ओके, अगला क्वेश्चन है कि नागरिक सेवाओं के लिए प्रतियोगी परीक्षा प्रणाली के सिद्धांत को स्वीकार किया गया। सिविल सर्विसेज के लिए प्रतियोगी परीक्षा के प्रणाली को कब स्वीकार किया गया? तो 1853 के एक्ट में हम क्या पाते हैं कि इसमें स्वीकार कर लिया गया था कि लोगों की भर्ती की जाएगी सिविल सर्विसेज के लिए। उन्नीस सौ अठारह सौ तैंतीस के एक्ट में ये प्रावधान पहली बार लाया गया था, लेकिन वहाँ पर स्वीकार नहीं हो पाया था, वो स्वीकृत नहीं हो पाया था। स्वीकृत कब हुआ है? तो 1853 के एक्ट में इसको स्वीकृत किया गया है, अठारह सौ तिरपन वाले एक्ट में, चार्टर एक्ट में। ओके, और इसमें क्या हुआ था? डायरेक्टर की संख्या 24 से घटाकर 18 कर दी गई। छः क्राउन द्वारा डायरेक्टर मनोनीत होते और नियुक्तियां और प्रतियोगी परीक्षाओं द्वारा की जानी थी, है ना, जिसमें किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। ऐसा बोला गया था कि हम कोई प्रकार का भेदभाव नहीं करेंगे सिविल सेवाओं में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में किस अधिनियम के तहत लॉर्ड कॉर्नवालिस को अपनी काउंसिल के फैसलों को रद्द करने का अधिकार मिल गया था? तो सत्रह सौ छियासी का एक्ट। सत्रह सौ छियासी का एक्ट लाया ही इसी के लिए गया था क्योंकि कॉर्नवालिस को भारत में भेजा गया था गवर्नर जनरल बना के। उसको बहुत सारी शक्तियां दी गई थी, जिसमें उसको ये भी दिया गया था अपने काउंसिल के फैसले को रद्द कर सकता है।
कॉर्नवालिस गवर्नर जनरल तथा मुख्य सेनापति दोनों की शक्तियां लेना चाहता था। सत्रह सौ छियासी के एक्ट के अनुसार इसे स्वीकार कर लिया गया। विशेष अवस्था में अपनी परिषद के निर्णय को रद्द करने का भी उसको दे दिया गया अधिकार। तो ये सत्रह सौ छियासी का एक्ट आया ही इसीलिए था क्योंकि कॉर्नवालिस को भारत भेजना था। भारत सरकार अधिनियम 1935 ने समाप्त कर दी। किसको समाप्त किया? तो प्रांतीय द्वैध शासन को समाप्त कर दिया भारत शासन अधिनियम 1935 ने। प्रांत में जो द्वैध शासन चली आ रही थी 1919 ईस्वी में जो शुरू हुआ था, आरक्षित और हस्तांतरित विषय पर शासन, उसको खत्म कर दिया गया 1935 के एक्ट द्वारा। यहाँ पर मिलाना है आपको history of the freedom movement in India, history of freedom movement in Bihar और Anand Math, precept of Jesus, our Indian Muslims. अब इसको पढ़ लेते हैं, नीचे कौन कौन है। तो history of the freedom movement in India Tarachandra द्वारा लिखित भारत का स्वतंत्रता स्वतंत्रता संग्राम का इतिहास है। किसने लिखा है? History of the freedom movement in India Tarachandra द्वारा लिखित है, ताराचंद्र द्वारा। ओके, ताराचंद्र। आनंद मठ बंकिम चटर्जी ने लिखा है, संन्यासी विद्रोह आधारित है क्या था। प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस राजा राम मोहन राय जी की कृति है। और आवर इंडियन मुसलमान डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की रचना है। आवर इंडियन मुसलमान किसने लिखा है? डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर ने। एवं के के दत्त ने history of history of the freedom movement in Bihar की रचना की है। History of the freedom movement in Bihar की रचना के के दत्त ने की है। History of the freedom movement in India की रचना ताराचंद ने की है। आनंद मठ बंकिम चटर्जी ने लिखा है। प्रिसेप्ट्स ऑफ द जीसस लिखा है राजा राम मोहन राय ने। और आवर इंडियन मुसलमान डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर ने लिखा है। इसी में इसने डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर ने सुझाव दिया था कि अंग्रेजी सरकार को मुसलमानों को सहयोग करना चाहिए जिससे वो भारतीय स्वतंत्रता संग्राम आंदोलन से अलग हो जाएं। अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने शुरू किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा तारा का तारकनाथ दास ने। ओके, यही है। वैंकूवर में अमेरिका में शुरू किया था, बस यही था। इंडियन अनरेस्ट अनरेस्ट के लेखक कौन है? तो वेल वेलेंटाइन सिरोल हैं, जिसमें उन्होंने किसकी आलोचना कर दी थी? लाला लाज सॉरी बाल गंगाधर तिलक जी की आलोचना कर दी थी। तो उन्होंने बोल दिया था भारतीय शांति का जन्मदाता बोल दिया था। तो वेलेंटाइन सिरोल से केस लड़ने के लिए बाल गंगाधर तिलक जी लंदन तक चले गए थे। 355 नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं। उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक कौन हैं? तो दुर्गेश नंदिनी, आनंद मठ, इन सब के लेखक और देवी चौधरानी, इन सब के लेखक कौन हैं? इन सब के लेखक बंकिम चंद्र चटर्जी ही हैं। बेहतरीन राइटर हैं, आपको पढ़ना चाहिए। और उनके अतिरिक्त और कौन कौन? आनंद मठ, राज सिंह, वृप वृक्ष जैसे उपन्यास है। इसके अलावा देवी चौधरानी है, अभी ऊपर देखा दुर्गेश नंदिनी, ये सब भी है। निम्नलिखित में किस अखबार का प्रकाशन पटना से होता था? तो इंडियन नेशन का प्रकाशन पटना से होता था। उन्नीस सौ इकतीस में दरभंगा के महाराज कामेश्वर सिंह ने इंडियन नेशन का प्रकाशन शुरू किया था पटना से। झंडा गीत किसने लिखा है? तो श्यामलाल पार्षद ने झंडा गीत को लिखा है।
1908 में बाल गंगाधर तिलक को जेल हुई थी कितने वर्षों के लिए? तो छः वर्षों के लिए इनको जेल हो गई थी 1908 में, है ना। तिलक को सरकार के खिलाफ भड़काने के लिए लेख लिखने के लिए इनको गिरफ्तार कर लिया गया था और छः वर्षों की सज़ा हुई थी। मांडले में रहे थे, प्रथम मांडले जेल में इनको कैद किया गया था, बर्मा। प्रथम भारतीय जिन्होंने स्वाधीन भारत में स्वाधीन भारत में गवर्नर जनरल के पदभार ग्रहण किए थे कौन थे? तो सी राजगोपालाचारी थे, जो गवर्नर जनरल बने थे माउंटबेटन के बाद। 1948 1950 में स्वतंत्र भारत के प्रथम अंतिम अंतरिम गवर्नर अंतिम गवर्नर जनरल यही थे। इस पद पर 26 जनवरी 1950 तक वे रहे थे और उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ चौवन तक मद्रास के मुख्यमंत्री भी रहे हैं सी राजगोपालाचारी जी। वर्ष 1959 में विभिन्न मुद्दों पर कांग्रेस के नेताओं से मतभेद के कारण एक अलग पार्टी बनाई थी उन्होंने, स्वतंत्र पार्टी। राजा जी की पार्टी का क्या नाम था? स्वतंत्र पार्टी। 360 है, कौन से भारत प्रसिद्ध भारतीय गुरुदेव के नाम से जाने जाते हैं? तो सबको पता होगा, रविन्द्रनाथ टैगोर जी को गुरुदेव की संज्ञा भी दी जा गई थी। सात मई अठारह सौ इकसठ को इनका जन्म हुआ था और ये चौदहवें बालक थे अपने माँ बाप के। शांति केतन की स्थापना 1901 में उन्होंने किया था, एक विद्यालय प्रारंभ किया था। 1918 में विश्व भारती नाम से विश्वविद्यालय विख्यात मतलब एक यूनिवर्सिटी शुरू किया था वर्ल्ड लेवल का। और 1913 में गीतांजलि को साहित्य के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। गीतांजलि इन्हीं की कृति है, बहुत सुंदर कविता का है। किसी को क्लासिकल हिंदी पोएम पढ़ना हो तो जरूर पढ़ना, पढ़ी है मैंने। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो लाल बहादुर शास्त्री जी ने दिया था। किसके द्वारा मंदिर प्रवेश के अधिकार की मांग के प्रस्तुति के कारण नाइनटीन एटीन नाइन्टी नाइन में तिरुनेलवेली में भयंकर दंगे हुए थे? कहाँ पर हुआ था? तो किसने पेश किया था? मारवा। मैं इसको पढ़ देता हूँ। 6 जून 1899 को तिरुनेलवेली शिवकाशी तमिलनाडु में एक जगह है, भयंकर दंगे हुए थे। इसमें नाडार समुदाय के लोग लंबे समय से मंदिर में पूजा की अधिकार का मांग कर रहे थे। मांग पूरी न होने पर नाडार और मारवा समुदाय के मध्य संघर्ष में यह दंगा हुआ था। नार नडार और मारवा समुदाय दो समुदाय में संघर्ष हो गया था तमिलनाडु के तिरुनेलवेली में। जातिगत आंदोलनों में से एक है, जातिगत दंगा हुआ था ये। भारतीय राजनीति में उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद किस महिला ने सर्वाधिक योगदान दिया था? तो अरुणा आसफ अली ने दिया था, अरुणा आसफ अली। और 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में स्वयं और सुचेता कृपलानी भूमिगत होकर दो प्रमुख महिला संगठनकर्ता थी। अरुणा आसफ अली बहुत दिनों तक भारतीय राजनीति में सक्रिय रही हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद उन्नीस सौ अड़तालीस में सोशलिस्ट पार्टी से जुड़ गई, पचास में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया से जुड़ गई, मॉस्को की यात्रा की थी। उन्नीस सौ अंठानवे में दिल्ली के मेयर बनी हैं, फिर पेट्राइट समाचार पत्र की स्थापना की। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद वो काफ़ी ज़्यादा सक्रिय रही हैं उन्नीस सौ अस्सी के दशक तक। अंतरिम सरकार के वित्त मंत्री कौन थे? तो लियाकत अली खान थे। ये उन्नीस सौ ये सड़सठवीं bpsc में पूछा है। ये मैंने एग्जाम से ठीक दो दिन पहले करवाया था अपनी एमसीक्यू सीरीज में। हम बहुत बड़ी भूल करेंगे यदि हम Bihar की जनता को, उनके मंत्रिमंडल को लीग के नेताओं के हिंसक असभ्य आक्रमण के आगे असुरक्षित छोड़ देंगे। ये किसने कहा था? तो सरदार पटेल जी ने कहा था। ये लीग यानी मुस्लिम लीग के सामने Bihar को अकेले नहीं छोड़ सकते। ईस्वी सन उन्नीस सौ छियालीस में बनी अंतरिम सरकार में राजेंद्र प्रसाद के पास कौन सा विभाग था? तो खाद्य और कृषि मंत्री थे राजेंद्र प्रसाद जी।
सरदार वल्लभ भाई पटेल के पास गृह मंत्री था, बलदेव सिंह जी के पास रक्षा मंत्रालय था, राजेंद्र प्रसाद जी के पास कृषि मंत्रालय था, डॉक्टर अंबेडकर जी के पास कानून और विधि मंत्रालय था। अगला क्वेश्चन है कि अगस्त 1923 के बनारस हिंदू महासभा के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो पंडित महामना मदन मोहन मालवीय जी ने की थी। हिंदू महासभा का जो अध्यक्ष बनारस अधिवेशन हुआ तो उसकी बात कर रहे हैं। कब हुआ था? अगस्त 1923 में। फ्रंटियर गांधी का असली नाम क्या है? तो खान अब्दुल गफ्फार खान उनका नाम है, अब्दुल गफ्फार खान। लाल कुर्ती आंदोलन कल मैंने बताया था, खुदाई खिदमतगार संगठन की स्थापना भी की थी, है ना। 1987 में भारत रत्न की उपाधि से इनको सम्मानित किया गया है फ्रंटियर गांधी को। राजेंद्र प्रसाद कहाँ के रहने वाले थे? तो Bihar के रहने वाले थे। Bihar में भी कहाँ, वो आप लोग बताओगे मुझे। रामचंद्र शर्मा किस गाँव में थे, किस गाँव से थे? तो अमहरा गाँव से थे। गाँव का नाम पूछ लिया है। जगत नारायण लाल को किस जेल में भेजा गया था? तो ये हो जाएगा बांकीपुर जेल में भेजा गया था 1942 में। ये हम पहले भी कर चुके हैं ये क्वेश्चन। विश्व में शांति और आपसी सहयोग स्थापित करने के लिए नेहरू जी ने कौन सा सिद्धांत दिया था? गुटनिरपेक्ष, पंचशील, शांतिपूर्ण सह, सह अस्तित्व। और अगला क्या है? इनमें से कोई नहीं। तो सबको पता है कौन सा दिया था इन्होंने, तो गुटनिरपेक्ष, गुटनिरपेक्ष जिसको नाम भी कहा जाता है, नॉन अलाइन मूवमेंट था एक, है ना। आज भी इसकी प्रासंगिकता है। हर साल I R में पूछा जाता है कि गुटनिरपेक्ष की प्रासंगिकता बताइए। इसमें इनका साथ किस किस ने दिया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के राष्ट्रपति कर्नल नासिर, युगोस्लाविया के राष्ट्रपति मार्शल टीटो। युगोस्लाविया देश का विघटन हो चुका है, कई हिस्सों में टूट चुकी है। विश्व की तीसरी शक्ति के रूप में युगोस्लाविया की राजधानी में गुटनिरपेक्ष का आंदोलन का गठन हुआ था। गुटनिरपेक्ष देश प्रथम शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ इकसठ में बेलग्रेड में आयोजित किया गया था, बेलग्रेड में। राज्य विभाग की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई थी? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सरदार पटेल जी की अध्यक्षता में की गई थी राज्य विभाग की स्थापना। ओके, 5 जुलाई 1947 को कार्यभार संभाला था उन्होंने। वीपी मेनन उनके सचिव थे। इन्होंने बहुत ही अच्छी बुक लिखी है सरदार पटेल पर, है ना। फुर्सत मिले तो पढ़ना, कितने सारे बुकों का मैं नाम बता दो पढ़ने के लिए। स्वतंत्रता पूर्व Bihar में निम्नलिखित में से एक वर्चस्वशाली जाति नहीं थी, तो कुर्मी जाति एक स्वतंत्रता पूर्व एक वर्चस्वशाली जाति नहीं थी। बाकी नीतीश कुमार जी के समय में हो गई है। बताओ, जाति भी पूछ रहे हैं। देवबंद के उस विद्वान का नाम बताइए जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो अबुल कलाम आज़ाद जी उनका नाम है उस विद्वान का। इन्होंने बहुत सारी किताबें भी लिखी हैं, यहाँ पर आएगा तो मैं बता दूंगा। उन्होंने अल नदवाह का प्रकाशन किया। देखो आ गया अनेक। वर्ष 1940 1946 तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं। इंडिया विंस फ्रीडम उनकी प्रसिद्ध पुस्तक है। India wins freedom, India wins freedom किसकी प्रसिद्ध पुस्तक है? तो अबुल कलाम आज़ाद जी की पुस्तक है। इंडिया डिवाइडेड तो राजेंद्र प्रसाद जी की। स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो राजगोपालाचारी जी थे। तीन सौ छिहत्तर पहुंच चुके हैं हम लोग। किस साल रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था? तो सबसे पहले सत्रह सौ तिहत्तर में ही रेगुलेटिंग एक्ट आया था। सत्रह सौ तिहत्तर में वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में आया था। बंगाल में द्वैत शासन को समाप्त किया गया था और बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल घोषित किया गया था। मद्रास बम्बई प्रांत को उसके अंदर घोषित किया गया था। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी। और कितना चीज़ बताऊँ, और जो व्यापारी होते थे कंपनी के कर्मचारी, उनके व्यक्तिगत व्यापार पर प्रतिबंध लगाया गया था। रेगुलेटिंग एक्ट पारित हुआ था सत्रह सौ तिहत्तर में पारित हुआ था। ब्रिटिश शासनकाल में संविधान के विकास में कौन सा कानून ऐतिहासिक नहीं था, ये पूछा है आपसे। तो protection of civil rights act 1955 में पारित हुआ है। ये भारत सरकार का कानून है, जातिवाद के खिलाफ कानून है। ये जातिवाद के खिलाफ पहला कानून यही बना था आज़ाद भारत 1955 में, protection of civil rights act. Okay, बाकी सब सारे कहाँ पर ब्रिटिश एरा में पारित हुए थे। भारत में मीडिया को नियंत्रित करने के लिए एक्ट कब पारित किए गए थे? तो आपको पता होगा सबसे पहला कब पारित किया गया था, वेलेजली के समय में। उसके बाद से लिटन के समय में भी आया था, उसके बाद से कर्जन के समय में भी आया था। तो उस हिसाब से हम लोग आंसर लगा लेते हैं। यहाँ पर देखो, यहाँ पर दिया है 1835, 1867, 1878, 1908। 1835 में मेटकॉफ ने लाया था। मेटकॉफ, मेटकॉफ जिसको भारतीय समाचार पत्रों का मुक्तिदाता कहा जाता है, पता होगा। ओके, अलग अलग समय पर अलग अलग। अठहत्तर अठहत्तर में कौन सा आया था? वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लिटन के समय में आया था और इसी के द्वारा देसी भाषा के जो समाचार पत्र थे उन पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। आगे चलते हैं। भारत की कम्युनिस्ट पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना क्रमशः सबसे करीबी वर्ष पहचानिए। इन दोनों की स्थापना 1925 1925 में ही हुई है। 1925 में ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हुई है। 1925 में ही हेडगेवार जी ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस की स्थापना कहाँ पर की है? नागपुर में। नहीं, यहाँ पर कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कानपुर में हुई है और नागपुर में हेडगेवार जी ने इसकी स्थापना की है। ओके, आगे चलते हैं। हेडगेवार जी जो पहले कांग्रेस से ही जुड़े हुए थे। Catherine Mayo, Aldous Huxley, Charles Andrews और विलियम डिग्बी के बीच आम रिश्ता क्या है? तो उन्होंने ब्रिटिश शासन के दौरान भारत की हालत पर टिप्पणी की थी इन सब ने। थ्री एटी टू का क्या आंसर हो जाएगा? ये हो जाएगा आंसर। तो आज का हमने वीडियो कंप्लीट कर लिया जिसमें 82 क्वेश्चंस थे। नेक्स्ट वीडियो से हम लोग पॉलिटी का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। पॉलिटी का रोज़ 100 110 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ओके, तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना। ओके, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। Thank you so much, bye.